हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
हेलो नमस्कार, जय हिंद। कोशिका की संरचना नेक्स्ट है, कोशिका की संरचना। कोशिका की संरचना पढ़ने के लिए हम मुख्य रूप से कोशिका को तीन भागों में बांटेंगे। एक कोशिका का बाहरी आवरण, एक कोशिका का आवरण। आवरण दो प्रकार के होंगे, एक कोशिका भित्ति और एक कोशिका झिल्ली। ये आवरण है, आपको ये दिख रहा है, दोनों आवरण है। ये कोशिका भित्ति है और इसके अंदर ये है कोशिका झिल्ली है। तो कोशिका भित्ति और कोशिका झिल्ली को कोशिका का आवरण बोल सकते हैं। तो कोशिका आवरण यानी कोशिका भित्ति और कोशिका झिल्ली। उसके बाद इसके अंदर आएंगे तो कोशिका द्रव्य आपको दिख रहा है, ये हरे हरे का ये कोई ये इसमें कोशिका द्रव्य है और इसी में बहुत सारे कोशिकांग मिलते हैं, जैसे माइट्रोकाण्ड्रिया, हरित लवक, राइबोसोम, ये सब इसी में मिलते हैं। ये केंद्रक है, केंद्रक के बाहर और इनके कोशिका आवरण के भीतर ये सब कोशिकांग मिलते हैं। तो कोशिका द्रव्य में उपस्थित कोशिकांग, यानी कि इसमें उपस्थित जो भी कोशिकांग होंगे, चाहे माइट्रोकाण्ड्रिया हो, चाहे लाइसोसोम हो, चाहे राइबोसोम हो, जो कुछ भी उसको पढ़ेंगे। उसके बाद केंद्रक, ये केंद्रक है, केंद्रक और केंद्रक में केंद्रक के बारे में फिर पढ़ेंगे। तो इस प्रकार से कोशिका की संरचना तीन भागों में पढ़ी जाएगी। एक आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म के बारे में। जीव द्रव्य क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कोशिका के अंदर ये कोशिका द्रव्य है, ये आपको कोशिका, यह कोशिका भित्ति है, ये कोशिका झिल्ली है और इसके अंदर जो द्रव्य दिख रहा है तो कोशिका द्रव्य है। और ये केंद्रक है और केंद्रक के अंदर जो आपको द्रव्य दिख रहा है वो केंद्रक द्रव्य है। कोशिका के अंदर कोशिका द्रव्य और केंद्रक के अंदर केंद्रक द्रव्य, और कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य और केंद्रक द्रव्य दोनों को मिलाकर जीव द्रव्य बोलते हैं। कोशिका द्रव्य दोनों केंद्रक द्रव्य दोनों को मिलाकर जीव द्रव्य बोलते हैं, याद कर लेंगे। कोशिका भित्ति क्या होती है और कोशिका झिल्ली क्या होती है, इसके बारे में देखते हैं। कोशिका भित्ति ये दृढ़ होती है, ये दृढ़ होती है कोशिका भित्ति तथा कोशिका को निश्चित आकार प्रदान करती है। क्योंकि ये दृढ़ होती है तो निश्चित आकार प्रदान करेगी। कठोर होती है बहुत ज़्यादा तो केवल पौधों में ही मिलेगी, जंतुओं में नहीं मिलती, क्योंकि कठोर तो पौधे ही होते हैं। ये अर्धपारगम्य होती है, ये अर्धपारगम्य होती है। अर्धपारगम्य का मतलब कि कुछ चीज इस, कुछ पदार्थ इसमें इसके अंदर आ सकते हैं, कुछ पदार्थ इसके अंदर नहीं आ सकते हैं। जैसे अभी बताते हैं इसके बारे में। पादप में ये सेलुलोज से बनी होती है कोशिका भित्ति। पौधों में सेलुलोज, इसको याद करेंगे, इंपॉर्टेंट जो बता रहे हैं अभी। पौधों में सेलुलोज से बनी होती है, कवक में काइटिन से बनी होती है कोशिका भित्ति, और बैक्टीरिया में पेप्टोग्लाइकेन से बनी होती है।
उसके बाद कोशिका झिल्ली है, कोशिका झिल्ली, Cell membrane. ये कोशिका झिल्ली सभी प्रकार की कोशिकाओं में मिलती है, पौधों, पादप कोशिका में मिलती है, जंतु कोशिका में मिलती है, दोनों कोशिकाओं में मिलती है। ये लचीली होती है, फ्लेक्सिबल होती है, कठोर नहीं होती, लचीली होती है। चयनात्मक अर्धपारगम्य होती है, सेमी परमेएबल होती है। वो कोशिका झिल्ली, कोशिका भित्ति क्या था, वो भी अर्धपारगम्य था, लेकिन वो चयनात्मक नहीं था। और एक कोशिका झिल्ली चयनात्मक अर्धपारगम्य होती है, अभी इसके बारे में बता रहे हैं। इसे प्लाज्मा झिल्ली भी कहते हैं, प्लाज्मा झिल्ली क्योंकि प्लाज्मा से बनी होती है। ये वसा की दोहरी परत प्रोटीन से मिलकर बनी होती है। प्लाज्मा यानी कि प्रोटीन, वसा की दोहरी परत और प्रोटीन से मिलकर ये बना होता है, यानी कि फैट और प्रोटीन से बना होता है। इसका बाहरी सिरा, बाहरी सिरा जल रागी होता है और आंतरिक सिरा जल विरागी होता है। जैसे ये मान लीजिए कि कोशिका ये झिल्ली है, थोड़ा सा मान लीजिए ये कोशिका झिल्ली है, इसका बाहरी सिरा जो है ये जल रागी होता है। जल रागी का मतलब कि जल को अपनी ओर अवशोषित करता है। जब जल को अपनी ओर अवशोषित करेगा तो चारों तरफ से जल क्या करेगा, अपनी ओर खींच लेगा, जल अपनी ओर खींच लेगा और जल अपनी ओर खींच के यहाँ तक पहुँच जाएगा। और ज्यों ही ये आंतरिक आंतरिक सिरे पर यहाँ तक पहुँचेगा, यानी कोशिका झिल्ली के आंतरिक सिरे पर ज्यों ही पहुँचेगा यह जल, तो ये आंतर वाला क्या होता है, जल विरागी होता है, यानी कि जल को दूर फेंकता है। तो जल को दूर फेंकेगा तो ये जल किधर भाग जाएगा, इधर भाग जाएगा, इधर भाग जाएगा जल, और ये पीछे जल को नहीं जाने देगा। पीछे क्यों नहीं जाने देगा, क्योंकि ये जल को अवशोषित नहीं करता, जल को दूर फेंकता है, यानी कि जल विरागी होता है। तो इस प्रकार से जल अंदर चला जाएगा, इसी प्रकार से जल अंदर जाता है कोशिका में। तो बाहरी भाग क्या होता है, जल रागी होता है, जल को अवशोषित करता है, और आंतरिक भाग जल विरागी होता है, जल को दूर फेंकता है, इसलिए अंदर चला जाता है जल। एक कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य में आयनिक सांद्रता के अंतर को बनाए रखने में सहायक होता है। कोशिका द्रव्य में यानी कि कोशिका झिल्ली क्या करता है, कोशिका द्रव्य में आयनिक सांद्रता आयनाइजेशन को बनाए रखने में सहायता करता है। ज़्यादा आयनाइजेशन होगा तो जल ज़्यादा ग्रहण कर लेगा, कम होगा तो जल कम ग्रहण करेगा। अभी कोशिका झिल्ली और कोशिका भित्ति में अंतर यह है, मुख्य रूप से अंतर यह है कि कोशिका झिल्ली, कोशिका भित्ति जो होती है, भित्ति दीवार से बना है, भित्ति दीवार, दीवार को भित्ति बोलते हैं, तो दीवार कठोर होती है तो कोशिका भित्ति भी बहुत कठोर होती है, और क्योंकि कठोर होती है तो पौधों में मिलती है और जंतुओं में नहीं मिलती, क्योंकि पौधे कठोर होते हैं। दूसरी बात अंतर यह है कि कोशिका झिल्ली लचीली होती है, कोशिका भित्ति कठोर होती है। दूसरा अंतर क्या होता है, कोशिका झिल्ली चयनात्मक अर्धपारगम्य होती है और कोशिका भित्ति केवल अर्धपारगम्य होती है, वो चयनात्मक नहीं होती है। इसको इस प्रकार से याद करते हैं, जैसे लड़के हैं और लड़कियां हैं, लड़के हैं उन्हें कोई भी लड़की भाव दे तो हाँ उसे स्वागत कर लेंगे, वो चयन नहीं करेंगे। अर्ध तो अर्धपारगम्य कैसे बोलें, क्योंकि अगर बूढ़ी औरत भाव दे तो उसे ग्रहण नहीं करेंगे, लेकिन लड़की कोई भाव दे तो उसे ग्रहण कर लेंगे, यानी कि अर्धपारगम्य है ही वो। लेकिन लड़कियां क्या है, वो कोई भी आ, कोई भी लड़का भाव देगा तो उसे ग्रहण नहीं करेंगी, वो पहले देखेंगे कि पैसे रुपए वाला है लड़का भी कि नहीं है। तो अगर पैसे वाला है तो तुरंत हाँ बोल देगी, नहीं है तो बोलेंगे कि अभी तो पढ़ने की उम्र है। तो इस प्रकार से वो चयन करेंगी लड़कियां। तो ये चयनात्मक अर्धपारगम्य है, यानी कि कोशिका झिल्ली जो है चयनात्मक अर्धपारगम्य होती है और कोशिका भित्ति जो है केवल अर्धपारगम्य होती है, ये चयनात्मक नहीं होती है। कोशिका भित्ति अर्धपारगम्य होती है, चयनात्मक नहीं होती है, जैसे लड़के होते हैं। और कोशिका झिल्ली ये चयनात्मक अर्धपारगम्य होती है, जैसे लड़कियां होती हैं। नेक्स्ट सूत्रकणिका माइट्रोकाण्ड्रिया। माइट्रोकाण्ड्रिया सूत्रकणिका, इसकी खोज रिचर्ड अल्टमैन ने की थी। सूत्रकणिका की खोज रिचर्ड अल्टमैन ने की थी। इसको सर्वप्रथम कालिकर ने देखा था। कालिकर साइंटिस्ट का नाम है। सर्वप्रथम कालिकर ने कीटों की रेखित पेशियों में देखा था। सूत्रकणिका की खोज कहाँ हुई थी? कीटों की रेखित पेशियों में। सर्वप्रथम किसने देखा था? कालिकर ने। और कालिकर इसकी खोज अल्टमैन ने की थी, यानी कालिकर और अल्टमैन ने इनकी खोज की थी। इसे सार्कोसोम कहा जाता है। सार्कोसोम क्या होता है अभी हम बताएंगे नेक्स्ट, अभी इसी चैप्टर में सार्कोसोम के बारे में पढ़ेंगे डिटेल्स में। अन्य नाम इसका क्या है? बायोप्लास्ट है। बायोप्लास्ट किसने कहा था? अल्टमैन ने कहा था बायोप्लास्ट। माइट्रोकाण्ड्रिया को बायोप्लास्ट किसने कहा था? अल्टमैन ने कहा था। फिला किसने कहा था? फ्लेमिंग ने फिला कहा था। माइट्रोकाण्ड्रिया सूत्रकणिका इसे के किसने कहा था? कि बेंडा, बेंडा ने माइट्रोकाण्ड्रिया कहा था। बेंडा भिंडी टाइप का था बेंडा, उसने माइट्रोकाण्ड्रिया बोल दिया। फिला इनके नाम पर ही फ्लेमिंग ने कहा था। और बायोप्लास्ट किसने कहा था? अल्टमैन ने कहा था। ये अल्टर टाइप का आदमी था तो उसने बायोप्लास्ट कहा दिया था कि ये ब्लास्ट करता है बायोप्लास्ट। ये दोहरी झिल्ली युक्त कोशिकांग है, यानी कि इसके बाहर ये जो है, ये आपको दिख रहा है ये झिल्ली, ये डबल लेयर से बना होता है। ये बाहरी झिल्ली जो आपको दिख रहा है ये चारों तरफ, ये डबल लेयर से बना होता है। ये दोहरी झिल्ली कोशिकांग है। इसमें आंतरिक झिल्ली के वलन को क्रिस्टी कहा जाता है। ये जो आपको दिख रहा है ये इस प्रकार से, यानी कि इस प्रकार से ये होता है, इस प्रकार से, यानी कि सिकुड़ा हुआ और उठा हुआ, जैसे मस्तिष्क में होता है सिकुड़ा हुआ उठा होता है, इस प्रकार से। तो ये जो वलन होता है, इसी वलन को ही हम बोलते हैं क्रिस्टी। और क्रिस्टी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, क्रिस्टी क्या होता है। इस पर एफ वन कण होता है जिसे ऑक्सीसोम, एफ वन कण का मतलब ऑक्सीसोम, ऑक्सीसोम पाए जाते हैं। और ऑक्सीसोम क्या करते हैं, ऑक्सीसोम वही सार्कोसोम वाला कार्य करते हैं, अभी उसके साथ ही पढ़ेंगे ऑक्सीसोम को। इसमें स्वयं का डीएनए और आरएनए पाया जाता है, यानी कि माइट्रोकाण्ड्रिया में डीएनए और आरएनए पाया जाता है। हालांकि डीएनए और आरएनए पाया जाना, डीएनए और आरएनए केंद्रक में पाया जाता है, लेकिन इस माइट्रोकाण्ड्रिया केंद्रक के बाहर होती है ये तो, लेकिन इसमें भी पाया जाता है डीएनए आरएनए माइट्रोकाण्ड्रिया में भी, क्योंकि इसमें डीएनए और आरएनए पाया जाता है, इसीलिए तो इसे अर्धस्वायत्त कोशिकांग कहते हैं। अर्धस्वायत्त का मतलब कि पूरी तरफ से नहीं, लेकिन आधी तरफ से स्वयं ही सब कुछ करने में सहायक है, इसका अर्थ यह है। क्यों? क्योंकि इसमें डीएनए पाया जाता है तो ये वंशागति कर सकती है। डीएनए वंशागति करने के लिए ही होता है। अभी पढ़ेंगे, जब केंद्रक पढ़ेंगे तो वहाँ आएगा डीएनए और आरएनए भी आएगा। तो आरएनए क्या होता है? प्रोटीन का संश्लेषण करने के लिए होता है। हमने बताया आरएनए का मतलब राइबोज न्यूक्लिक एसिड, और राइबोज का अर्थ होता है प्रोटीन। तो इसमें डीएनए मिलता है तो वंशागति कर सकता है, और आरएनए मिलता है तो प्रोटीन का निर्माण कर सकता है, दोनों कर सकता है, इसीलिए इसे अर्ध स्वायत्त कोशिकांग कहते हैं। इसे कोशिका का शक्तिगृह, पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है। इसे कोशिका का शक्तिगृह कहते हैं, पावर हाउस ऑफ सेल। कोशिका का शक्तिगृह क्यों कहते हैं? क्योंकि क्रेब्स चक्र के दौरान ऑक्सी, क्रेब्स चक्र में ऑक्सीकरण से एटीपी के रूप में ऊर्जा मुक्त होती है। जैसे C six H two O, C six बारह ओ सिक्स, ये ग्लूकोज है, इसमें ऑक्सीजन आकर जुड़ेगा तो ये बना लेगा H two O plus C O two और प्लस अड़तीस ए टी पी ऊर्जा में मुक्त होगी। ये ऊर्जा है तो अड़तीस ए टी पी ऊर्जा मुक्त होगी, यानी कि यहाँ से ऊर्जा का निर्माण होता है। एटी किस फॉर्म में? एटीपी के फॉर्म में। एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो इसलिए कोशिका का शक्तिगृह, पावर हाउस बोलते हैं माइट्रोकाण्ड्रिया। क्यों? क्योंकि यहाँ ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से और एटीपी के रूप में ऊर्जा मिलती है हमें। कोशिका का दूसरा सबसे बड़ा भाग है यह माइट्रोकाण्ड्रिया। तो सबसे बड़ा भाग कौन होता है? पहला सबसे बड़ा भाग कौन है? वो केंद्रक है, और ये दूसरा सबसे बड़ा भाग है। इसका आकार एवं आकृति परिवर्तनशील होती है। अभी आकार इसको आपको ऐसा दिख रहा है, लेकिन सामान्य आकार ऐसा ही होता है, परिवर्तनशील होती है, जरूरी नहीं है कि ऐसा ही है, लेकिन सामान्य रूप से ऐसा ही होता है। पाचन तंत्र एवं कोशिकीय श्वसन से संबंधित कार्य करता है। पाचन तंत्र एवं कोशिकीय श्वसन, अभी देखिए आप कोशिकीय श्वसन यानी कि ऑक्सीजन ग्रहण करके ऊर्जा दे रहा था, यानी किसी को तो कोशिकीय श्वसन बोलते हैं।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।